जानकारी के लिए ऐश्वर्य तो और यहाँ बता दिया आपको कि चिकित्सा मंत्री डॉक्टर raghu sharma क्या कुछ कह रहा है, ये सुनते हैं।
ये विभाग का और हम सब लोगों का प्रयत्न यही था कि जब डॉक्टर्स हड़ताल पे जा रहे हैं तो आम आदमी को कठिनाई कम से कम कैसे हो, उसके लिए हमने चाहे आयुष के लोग हों, चाहे हमारे नर्सिंग स्टाफ के जो एक्सपीरियंस लोग हैं उनको हो, तमाम लोगों को हमने चिकित्सा केंद्रों पर आज लगाया है।
सर आज ओपीडी का समय तो खत्म हो गया, अब आईपीडी में भी कई जगह दिक्कत हुई है, तो कोई और कोई डायरेक्शन और कोई आपने अलग से निर्देश दिए हों कोई?
आईपीडी में भी वो की वही चीज़ व्यवस्था जारी रहेगी। वैसे भी इनका 24 घंटे का है और बहिष्कार तो ओपीडी का ही करने का निर्णय लिया इन्होंने या पूरा आईपीडी का?
आईपीडी का, आईपीडी का।
आईपीडी का भी किया तो दोनों व्यवस्थाओं के लिए हमने पूरी जो भी हमारे अवेलेबल स्टफ था डिपार्टमेंट के अंदर उनको हमने लगाया है। आईपीडी में भी लगाया है, ओपीडी में भी लगाया था।
वैसे डॉक्टर्स लगातार मांग कर रहे हैं अपनी, तो सरकार की ओर से क्या कदम उठाया जाएगा, डॉक्टर्स की मांग आगे किस तरह से पहुंचाई जाएगी?
देखिए, डॉक्टर्स की सिक्योरिटी भी सरकार का ही कंसर्न है। ये हमारी जिम्मेदारी बनती है कि जो चिकित्सा मुहैया करा रहे हैं लोगों को, उनको पूरी सुरक्षा मिले। लेकिन हम डॉक्टर्स से भी अनुरोध करना चाहते हैं कि मरीज उनके पास भगवान उनको समझ के आता है, तो उनका व्यवहार भी इतना संयत रहना चाहिए कि आधी बीमारी तो डॉक्टर के व्यवहार से दूर हो जाती है पेशेंट की। ये वाइस वर्सा है एक दूसरे के। हमें आम आदमी को भी अपने व्यवहार में चेंज लाना पड़ेगा और डॉक्टर्स को भी थोड़ा सा संवेदनशील तरीके से चिकित्सक को काम करना पड़ेगा। तो दोनों तरीके से अगर इम्प्रूवमेंट होगा तो इस तरह की अप्रिय घटनाएँ भविष्य में रुक सकती हैं, जो कि दुर्भाग्यपूर्ण चीज़ें हैं, क्योंकि पूरा ढांचा चरमरा जाता है आपका चिकित्सा का, और ये इस तरह की घटना होनी नहीं चाहिए, लेकिन इन्हीं कारणों की वजह से बार बार ये घट-, घटित होता रहा है। तो ये वॉयलेंस या मिस, मिसबिहेव दोनों चीज़ों में कटौती होनी चाहिए, इनमें रुकना चाहिए, ताकि आम आदमी को चिकित्सा का जो मूल उद्देश्य है उसकी पूर्ति की जा सके।
भैया।
तो अभी आप डॉक्टर raghu sharma को सुन रहे थे, जिन्होंने कहा कि जिस तरीके की बानगी देखने को मिल रही है उसको कहीं ना कहीं सुधारने की ज़रूरत है। और जहां तक डॉक्टर्स की मांग है, जिस तरीके से चिकित्सकों के साथ मारपीट की गई थी और लगातार यही मांग उठ रही है कि उनके खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जानी चाहिए। सुरक्षा के लिहाज से यहाँ पर डॉक्टर raghu sharma ने कहा है कि सुरक्षा के लिहाज से भी जो ये फर्ज बनता है वो सरकार का ही बनता है कि किस तरीके से उनकी सुरक्षा के लिए व्यवस्था की जाए। दरअसल डॉक्टर्स जो है वो 24 घंटे काम करते हैं, लेकिन जिस तरीके से बर्बरता देखी गई, जिस तरीके से ये व्यवहार देखा गया, उसको लेकर यहाँ पर उन्होंने कहा कि इसके लिए सतर्कता बरतनी जरूरी है।